में इतनी बातें कर रहे हैं तो इस आड में बताई गई बंटी की मा की सला वस्तता सही थी साबुन पानी से करोना वाइरस कैसे मर जाता है उससे पहले ये जानना ज़रूरी है कि करोना वाइरस का स्ट्रक्चर क्या होता है अन्य वाइरस की तरह करोना वाइरस भी आरेने माटीरियल है जो की एक मेंब्रेन में बधा हुआ होता है और ये जो मेंब्रेन है जो गुबारे की तरह आप इमाजिन कर सकते हैं तो जो सते है वो बनी होती है फैट से Fats में एक property होती है कि वो जल्दी किसी भी मिश्रण में घुलते नहीं है और इस वजह से वाइरिस काफी हद तक खून के अंदर या respiratory tract में secure रहता है अब यहीं पर साबुन पानी और साबुन पानी के जो एक principal property होती है वो काम में आती है Soap particle के एक property होती है और वो यह कि इस particle के दो ends होते है एक end पानी के तरफ attract होता है और दूसरा end fat की तरफ इसी कारण से soap मैल को निकाल पाता है और इसी कारण से soap वाइरिस को मार देता है क्योंकि वाइरिस की जो outer layer है जिसमें उसका RNA material सुरक्षित रहता है Soap की particle का एक end उससे चिपक जाता है और जैसा मैंने आपको बताया उसका उस particle का दूसरा end पानी के तरफ खिंचता है यानि कि जो soap का जो particle है वो वाइरिस को एक गुबारे की तरह खिंचना शुरू कर देता है और वाइरिस का जो outer layer है वो फट जाता है और उसका सारा inner material जो उसका RNA है वो सब बाहर आके बिकार हो जाता है और इस प्रकार से वाइरिस मर जाता है मगर ये जानना जरूरी है कि ऐसा होने के लिए soap particle को 20 सेकंड का समय लगता है यानि उस fat को घुल जाने के लिए उसको गला देने के लिए वाइरिस के fat को soap को लगबग 20 सेकंड चाहिए होते हैं और इसलिए हम स्ट्रेस कर रहे हैं कि साबून से हाथ आप 20 सेकंड या उससे जादा धोईए साथी साथ ये भी आवशक है कि जो soap का solution है वो आपके पूरे हाथ के सतह पर जाए अगर वाइरिस यहाँ पर है और आपने soap यहाँ पर लगाया तो यह वाइरिस नहीं मरेगा इसलिए जब ही भी हाथ धोईए 20 सेकंड के लिए धोईए और हाथ को ढग से धोईए ताकि हाथ की पूरी सतह साबून से घिर जाए और सारे वाइरिस मर जाए मार्केट में अगर आप जाएंगे तो आपको liquid hand wash मिलेंगे आपको antiseptic hand wash मिलेंगे आपको foam के भी hand wash मिलेंगे आपको अलग-अलग प्रकार के hand wash मिलेंगे सवाल यह उड़ता है कि क्या साबून पानी का जो property है वो साबून के प्रकार या उसकी brand से change होती है तो इसका answer है नहीं क्योंकि जो chemical compound है किसी भी साबून में चाहे वो महंगा हो चाहे वो सस्ता हो या वो liquid हो या वो foam हो वो chemical properties same ही होती है और उसी chemical action से ही वो virus को मारता है यानि कि 5 रुपे का साबून जिसमें कोई antiseptic लिखा नहीं होता है सस्ता से साबून मिलता है उसकी जो efficiency है वो 100 रुपे का साबून जो महंगा मिलता है जिसमें बहुत सारी properties लिखी होती है उसके बराबर हैं दोनो बस आपको 20 second हाथ धोना है और ढंग से धोना है साबून को आपको हाथ ठीक से धोना है एक और सवाल जो मार्केट में लोग बाते कर रहे हैं वो यह है कि क्या hand sanitizer और साबून से हाथ धोने के बीच में कौन सा पैतरी का बेहतर है अब इसका जवाब यह है कि दोनों लगबग बराबरी हैं लेकिन hand sanitizer से हाथ साफ करने पर एक कमी आ सकती है यदि आपके हाथ पर धूल लगी है मिट्टी लगी है ग्रीस लगी है तो उसके पीछे अगर वाइरस चुपा हुआ है तो hand sanitizer उसको खत्म करने में नाकामियाब रह सकता है हलाकि साबुन पानी से अगर आपने हाथ धोया तो ये सारी ग्रीस और मिट्टी निकल जाएगी इसलिए साबुन पानी से हाथ धोना hand sanitizer करने से actually बहतर है यानि कि 600 रुपे का hand sanitizer यूज़ करने से अच्छा ये है कि आप 10 रुपे का साबुन पानी के साथ यूज़ करें और 20 सेकंड तक अपने हाथ धंग से धोये एक और ध्रांती जो काफी जादा confusion पैदा करती है वो ये है कि क्या public place पे जो साबुन होते हैं उनमें क्या ये करोना वाइरस पाया जा सकता है यानि कि अगर एक साबुन को चार लोग इस्तेमाल करें और पहले व्यक्ति को करोना वाइरस हो तो क्या दूसरे तीसरे चौथे व्यक्ति को भी करोना वाइरस हो सकता है उस साबुन को उप्योग करने से इसका जवाब ही कि ऐसा नहीं हो सकता है बेकॉज जो साबुन आपके हाथ में लगने से वाइरस को एकदम बीच से विस्फोट करके खत्म कर सकता है वही साबुन अपने उपर लगे वाइरस को भी समाप्त कर देगा तुरंथ ही